नमस्कार, जैसा कि आपको पता चल चुका होगा मीडिया रिपोर्ट्स के माध्यम से और मैंने भी अपने वीडियो के माध्यम से आपको खबर दे दी थी कि Agneepath Yojna की शुरुआत की गई है। ये योजना क्या है, किनके लिए लाभकारी है, कितनी सैलरी है, कितना पेंशन है, क्या क्या लाभ है, कौन इसमें बहाल हो सकते हैं, ए टू जेड पूरी जानकारी आपको मिलेगी इस वीडियो में। तो आप बने रहिए हमारे इस वीडियो को, देखिए पूरा पूरी, स्किप जरा सा भी नहीं कीजिए। सबसे पहले आपको ये बता दें कि ये एक प्रकार की स्कीम है जिसके माध्यम से आप जो है वो देश की सेवा कर सकते हैं अग्निवीर बन करके। इस योजना में जो भी लोग भर्ती होंगे उनको अग्निवीर के नाम से पुकारा जाएगा, उनको अग्निवीर कहा जाएगा। तो अगर आप देश की सेवा करना चाहते हैं और अगर आप योग्य हैं तो आपके लिए इससे सुंदर और इससे अच्छा मौका हो ही नहीं सकता। तो आप इस वीडियो को पूरा पूरी देखिए। सबसे पहले देखते हैं Agneepath Yojna है क्या। भारत की तीनों सेनाओं में भारतीय योग्य युवाओं को चार साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट के आधार पर भर्ती किए करने की योजना जो है वो सरकार के द्वारा बनाई गई है, जिसे Agneepath Yojna का नाम दिया गया है। और इस योजना के अंतर्गत में भर्ती होने वाले सभी युवाओं को अग्निवीर कहा जाएगा। यानी भारत की तीनों सेनाएं, नौसेना, इसके अलावे वायुसेना और इसके अलावे थल सेना, तीनों सेनाओं में अगर आप भर्ती होना चाहते हैं तो चार साल के कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर जो है वो बहाली की जाएगी। और इसी योजना का नाम रखा गया है Agneepath Yojna. और इस योजना के अंतर्गत में जो जो युवा भर्ती होंगे उन सबों को अग्निवीर के नाम से पुकारा जाएगा। इसकी घोषणा कल यानी चौदह जून दो हज़ार बाईस को भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने की। इसके कई सारे उद्देश्य भी हैं, मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी दूंगा, बने रहिए। अब देखते हैं कि अग्निवीर को क्या क्या सुविधाएं मिलेंगी। तो सबसे पहली बात कि चार साल ही मात्र आपको सेवा देनी है, ट्रेनिंग और सर्विस दोनों मिला करके चार साल। पच्चीस प्रतिशत जो अग्निवीर होंगे उनको परमानेंट कर दिया जाएगा, मतलब परमानेंट होने का मौका दिया जाएगा उसके प्रदर्शन के आधार पर, स्वास्थ्य के आधार पर, फिटनेस के आधार पर और अन्य कई शर्त होंगे, उस आधार पर जो है वो उनको सेना में ही अस्थायी नौकरी प्रदान कर दी जाएगी। मतलब अगर एक सौ लोग बहाल किए जाते हैं तो उसमें से पच्चीस लोगों को जो है वो अस्थायी तौर पर सेना के कैडर में बहाल कर दिया जाएगा, जो योग्य होंगे, स्वस्थ होंगे, फिट होंगे, आ, अपने ड्यूटी पर काफ़ी ज़्यादा मतलब अच्छे तरीके से वो करते होंगे, वैसे लोगों को बहाल कर दिया जाएगा। इसमें जो है वो अग्निवीर को यानी जो जो लोग इसमें बहाल होंगे उनको चार लाख छिहत्तर हज़ार प्रतिवर्ष का आकर्षक पैकेज मिलेगा, यानी लगभग तीस से चालीस हज़ार रुपये प्रति महीने आपको दिया जाएगा सैलरी के रूप में, और जो कि बढ़ता रहेगा और चौथे साल तक बढ़ करके छः लाख बिरानवे हज़ार, मतलब मोटा मोटी सात लाख रुपये आपका हो जाएगा। यानी आपको एक अच्छी खासी सैलरी भी मिलेगी।
लगभग तीस से चालीस हज़ार रुपये के आसपास में, और मात्र आपको चार साल ही सेवा देनी है। तो कितनी अच्छी है, इतना अच्छी सुविधा। मतलब अगर मेरा उम्र इस योग्य होता तो सबसे पहले मैं इस चीज़ को ज्वाइन कर लेता, बट सॉरी उम्र नहीं है तो क्या करें। अब जो है वो अग्निवीर को अग्निवीर को और भी कुछ सुविधाएं दी जाएंगी। अगर उनकी उनके उनका जो है वो बीमा होगा अड़तालीस लाख रुपये का, जो कि नॉन कंट्रीब्यूटरी बीमा होगा, यानी आपको किसी प्रकार से कोई प्रीमियम का भुगतान नहीं करना है। अड़तालीस लाख रुपए का बीमा होगा। इनकेस ऐसा हो ना, लेकिन इनकेस अगर कभी आपके साथ कोई दुर्घटना हो जाती है, मृत्यु हो जाती है, तो आपको अड़तालीस लाख रुपये आपके फैमिलीज़ को दिया जाएगा। और जब आप सेवा से मुक्त होंगे चार साल के बाद, तो आपको ग्यारह लाख इकहत्तर हज़ार रुपये एक मुफ्त सेवा निधि पैकेज के रूप में दिया जाएगा। ग्यारह लाख, यानी जब आप रिटायर होंगे चार साल के बाद तो लगभग बारह लाख रुपये आपको दिए जाएंगे। इधर सैलरी भी दिया जाएगा, उधर बारह लाख रुपया भी दिया जाएगा। सेवा के दौरान मृत्यु होने पर बीमा की राशि और शेष बची हुई सैलरी दी जाएगी। मतलब अगर मान लीजिए आप दो साल सेवा करते हैं, उसके बाद इनकेस अगर मृत्यु हो जाती है तो वैसी स्थिति में जो है वो आपको अड़तालीस लाख रुपये बीमा की राशि और शेष जो दो साल बचा हुआ था उसकी सैलरी भी आपके फैमिलीज़ को दी जाएगी। और सेवा के दौरान अगर आप पूर्ण रूपेण अपंग हो जाते हैं हंड्रेड परसेंट, तो चौवालीस लाख रुपये और इसके अलावा वेतन दिया जाएगा। अगर पचहत्तर प्रतिशत अपंग हो जाते हैं तो पच्चीस लाख रुपये और बची हुई वेतन दिया जाएगा। सेवा के दौरान अगर पचास प्रतिशत अपंग होते हैं तो पंद्रह लाख रुपये और वेतन दिया जाएगा। इस प्रकार से, और इसमें कई सारे टर्म्स एंड कंडीशन है, मैं आपको अभी वेबसाइट पर भी ले जा करके दिखाऊंगा। मैं यहाँ पर जो लिखा हूँ वो यूं ही नहीं लिखा हूँ, उसके लिए मैंने वेबसाइट्स जो भारत सरकार की जो तीनों सेनाओं की वेबसाइट है उस पर ये चीज़ें दी हुई है, मैं आपको दिखाऊंगा अभी अभी। अग्निवीर को और कौन कौन सी सुविधाएं मिलेगी, तो प्रत्येक अग्निवीर को जब वो सेवा मुक्ति होंगे, मतलब जब चार साल के बाद वो नौकरी से रिटायर्ड होंगे, तो वैसी स्थिति में जो है उनको कौशल प्रमाण पत्र दिया जाएगा, अग्निवीर कौशल प्रमाण पत्र। और इस प्रमाण पत्र के आधार पर आप कहीं भी आसानी से जॉब ढूंढ सकेंगे। जैसे आ, आप चाहें तो ई एस एम कैटेगरीज में भी आ जाएंगे, एक्स सर्विसमैन टाइप का भी आपको एक प्रकार से सर्टिफिकेट मिल जाएगा। बिजनेस स्टार्ट अगर आप करना चाहेंगे सेवा मुक्त होने के बाद, तो आपको इस प्रमाण पत्र के आधार पर जो आपको अग्निवीर कौशल प्रमा कौशल प्रमाण पत्र दिया जाएगा उसके आधार पर आप लोन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, आपको आसानी से लोन दे दिया जाएगा। और इसके अलावे जो है वो सेना में अगर आप अच्छा प्रदर्शन करते हैं तो पुरस्कार वगैरह भी दिया जाएगा जो सेनाओं को दी जाती है। सेम उसी प्रकार से सारी फैसिलिटीज आपको वही रहने वाली है, बस आपको चार साल सेवा देनी है और उसके बाद रिटायर हो जाना है एक अच्छे खासे पैकेज और रिटायरमेंट अमाउंट के साथ।
अग्निवीर को कुछ और भी सुविधाएं दी जाएंगी, उसमें से मेडिकल सुविधा है कि आपको एकदम बिल्कुल मेडिकल सेवाएं जो है वो फ्री रहेगी जब तक आप सर्विस में हैं तब तक। एक वर्ष में आपको तीस दिन की अधिकतम छुट्टी दी जाएगी, आप तीस दिन की छुट्टी ले सकते हैं एक साल के अंतर्गत में। इसके अलावे मेडिकल कंडीशन के आधार पर भी छुट्टी दी जा सकती है। लेकिन एक चीज़ आप ध्यान रखें कि अग्निवीर को किसी प्रकार का कोई पेंशन नहीं दिया जाएगा। आप ऐसा ना समझें कि आप इसमें बहाल हो जाएंगे फिर रिटायर होंगे तो आपको पेंशन दिया जाएगा, ऐसा नहीं है। किसी प्रकार का कोई पेंशन आपको नहीं दिया जाएगा, आपका कंट्रीब्यूशन पी एफ वगैरह में नहीं होगा। अग्निवीर को अपनी मर्जी से इसमें दाखिल होने के बाद से निकलने की अनुमति नहीं होगा, यानी आप पहले इसमें भर्ती हो जाएंगे फिर एक साल नौकरी करने के बाद सोचेंगे कि हम छोड़ दें, तो ऐसा करने की अनुमति आपको नहीं है। ऐसा रेयर कंडीशन में किया जा सकता है, विशिष्ट परिस्थितियों में किया जा सकता है, जिसके लिए उच्च स्तरीय आदेश की आवश्यकता होगी। यानी आप कुल मिलाकर के ऐसे समझें कि ये काफ़ी मुश्किल वाला काम है। आप अगर वहाँ पर जाएंगे, इसमें भर्ती होंगे तो आपको चार साल सेवा देनी है और चार साल काफ़ी कम समय होता है, इतनी सेवा तो आपको देनी चाहिए क्योंकि आपके ट्रेनिंग के ऊपर काफ़ी ज़्यादा खर्च करेगी सरकार, तो इसीलिए इसमें से निकलने की अगर अनुमति नहीं है तो ये भी ठीक है। अब इसके लिए कौन कौन योग्य हैं, तो सबसे पहले भारत के जितने भी सभी वर्ग के जो नागरिक हैं सब योग्य हैं इसके लिए। बस उसकी उम्र साढ़े सत्रह वर्ष से लेकर के इक्कीस वर्ष तक होनी चाहिए। जब नोटिफिकेशन प्रकाशित किया जाएगा उसमें डेट लिखा हुआ रहेगा कि इस डेट को उम्र जो है वो साढ़े सत्रह से इक्कीस साल होनी चाहिए। और विभिन्न पदों के लिए जो शैक्षणिक योग्यता की ज़रूरत पड़ती है आर्मी में, नेवी में या फिर एयरफोर्स में, वो तमाम चीज़ें इसमें लागू रहेंगी। मतलब बाकी सारी शर्तें इसमें लागू रहेंगी, सेना का जो जो नियम शर्त है सब लागू रहेगा। बस आपको चार साल नौकरी करनी है, साढ़े सत्रह से इक्कीस साल की उम्र होनी चाहिए और विभिन्न पदों के अनुसार जो शारीरिक योग्यता की भी जरूरत पड़ती है वो भी इसमें लागू हो रहता है। अगर आपने इससे पहले नेवी वगैरह का वैकेंसी भरा होगा तो उसमें जो जो शारीरिक योग्यता है और शैक्षणिक योग्यता की मांग की जाती है वो तमाम चीज़ें इसमें भी लागू हैं। इसमें कुछ नियम और शर्तें भी है कि आपको किसी भी रेजिडेंट में जो है वो तैनात किया जा सकता है। अग्निवीर सशस्त्र बलों में एक जिला रैंक बनाया जाएगा और अग्निवीर को एक विशिष्ट प्रकार का जो है वो चिन्ह भी दिया जाएगा, प्रतीक चिन्ह, और पुरस्कार, सम्मान, ये तमाम चीज़ें जो है वो अग्निवीर को दिया ही जाएगा जो आम फोर्सेस को दी जाती हैं उसी प्रकार से। अब इससे देश को क्या फ़ायदा होने जा रहा है? देश को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने जा रहा है। ये एक बेहतरीन स्कीम है, बेहतरीन से भी बेहतरीन स्कीम है। देश के देश को जो है एक युवा और ऊर्जावान सेना मिलेगी इससे। देश में बेरोजगारी की समस्या भी खत्म होगी।
देश में स्टार्टअप बढ़ने से अर्थव्यवस्था मजबूत बनेगी। मतलब अगर आप वहाँ से सेना से रिटायर होकर के आएंगे तो वैसे स्थिति में आपके पास एक अच्छी खासी पूंजी रहेगी, जिसके आधार पर आप चाहें तो अपना बिजनेस कर सकते हैं, या फिर आप अपनी कंपनी को ही ओपन कर सकते हैं, या फिर आप किसी अन्य सर्विस वगैरह में अभी अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप मान लीजिए बिजनेस वगैरह स्टार्ट करते हैं तो वो बिजनेस से हमारे देश की जो अर्थव्यवस्था है वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत होगी। आपके बिजनेस में, आपके कंपनी में भी दो चार लोग जो है वो काम करेंगे तो उससे बेरोजगारी भी खत्म होगी। तो कई प्रकार की जो है वो एक फायदे इससे होने वाली है। देश के पास पहले से ही ट्रेंड सेना होगी और इसके अलावा अगर देश को कभी ज़रूरत पड़ती है, युद्ध वाली स्थिति या अन्य कभी विकट परिस्थिति वाली स्थिति आ जाती है, तो देश के पास पहले से ट्रेंड सैनिक आप लोग होंगे, तो आपका जो है वो रिक्रूटमेंट उसमें किया जाएगा और आप आपको जो है वो देश की सेवा करने का अवसर मिलेगा। अगर कभी युद्ध का हालात या अत्यंत भयानक आपदा आती है तो वैसी स्थिति में आप लोगों को जो है वो बुलाया जाएगा। तो एक बहुत अच्छी सोच के साथ इसे लाया गया है। और इसके अलावा देश के पास जो है वो नैतिक युवाओं की संख्या बढ़ेगी, मतलब युवा जो काफ़ी ज़्यादा जो है वो नैतिक हो जाएंगे, क्योंकि सेना में उसको काफ़ी ज़्यादा आचरण वगैरह सिखाया जाता है, बिल्कुल एकदम उसको सही तरीके से रखने रहने के लिए सिखाया जाता है, काफ़ी अनुशासन में रहने के लिए सिखाया जाता है। उन तमाम चीज़ों का लाभ जो है वो देश के पास होगा, क्योंकि जब आप रिटायर होकर के आएंगे तब तक आप जो है वो उस अनुशासन में रहने का आपको एक आदत हो जाएगा, जिसके कारण से आप अनुशासित रहेंगे। और इसके अलावे जब आप सेना से ट्रेनिंग करके आएंगे तो फिटनेस बेहतरीन होगा, तो स्वास्थ्य की जो समस्याएं होती है वो आमतौर पर कम होंगी। तो इतने सारे फायदे हैं इस एक स्कीम के, मतलब ये एक बेहतरीन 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 स्कीम है। सैलरी के बारे में थोड़ा सा यहाँ पर बता देते हैं, जो कि पी डी एफ में दिया हुआ था। आपको पहले साल जो है वो तीस हज़ार रुपये मिलेगा, जिस तीस हज़ार रुपये वेतन रहेगा, जिसमें से आपके हाथ में इक्कीस हज़ार मिलेगा। Seventy percent in your hand, आप देख सकते हैं यहाँ पर सेकंड कॉलम में लिखा हुआ है इन हैंड सेवेंटी परसेंट, यानी इक्कीस हज़ार रुपये आपके हाथ में जाएगा, यानी आपके खाते में दिया जाएगा। नौ हज़ार रुपया जो है वो कॉर्प्स फंड में जाएगा और नौ हज़ार रुपया सरकार भी कॉर्प्स फंड में डालेगी, यानी अठारह हज़ार रुपया आपका एक तरफ जमा हो रहा है और इक्कीस हज़ार आपके खाते में आ रहा है। दूसरे साल आपका वेतन हो जाएगा तैंतीस हज़ार और उसमें से तेईस हज़ार एक सौ रुपया आपके खाते में जाएगा, नौ हज़ार नौ सौ रुपया उस खाते में जमा होगा जो आपको रिटायरमेंट के समय मिलने वाला है, और नौ हज़ार नौ सौ रुपया सरकार भी उसमें जमा करेगी। तीसरे साल आपको छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेगा, जिसमें से पच्चीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये आपके खाते में आएंगे, दस हज़ार नौ सौ पचास सरकार जमा करेगी, दस हज़ार नौ सौ पचास आपका जमा होगा उस खाते में जो आपको रिटायर्ड के समय मिलने वाला है। इस प्रकार से चौथा साल का भी दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। इसके बाद टोटल जो आपका जमा हो जाएगा वो दस लाख चार हज़ार रुपया आपका जो है वो सेवानिधि में जमा हो जाएगा। सेवानिधि पैकेज उसी को कहा जाता है जब आप रिटायर होते हैं, जो आपको बारह लाख लगभग अमाउंट मिलने वाला है, उसी को सेवानिधि पैकेज कहा गया है। रिटायरमेंट के समय जो पैसा आपको मिलेगा, तो सेवानिधि पैकेज में कुल मिलाकर के चार सालों में दस लाख चार हज़ार रुपये आप जमा करेंगे और शेष जो है वो इंटरेस्ट मिला करके आपको लगभग लगभग बारह हज़ार रुपया दिया जाएगा, जो एक्सक्लूडिंग इन मतलब टैक्सेस होगा। मतलब किसी प्रकार से कोई इसमें टैक्स पे करने की जरूरत नहीं, ऐसा नहीं कि इसमें इनकम टैक्स कट हो जाएगा, ऐसी बात नहीं है। ये इनकम टैक्स फ्री होगा और आपको तकरीबन बारह लाख रुपये आपको पैसे मिलेंगे। आपको किसी भी प्रकार से पी एफ वगैरह नहीं कटने वाला है, अन्य किसी प्रकार से ग्रेच्युटी वगैरह नहीं मिलने वाला है। तो जितना मिल रहा है वो काफ़ी बढ़िया, काफ़ी अच्छा, काफ़ी बेहतरीन है। और इसी प्रकार से आप हमारे चैनल को देखते रहिए और भी अपडेट्स के लिए। और फिलहाल अभी जाइएगा मत, अभी चलना है वेबसाइट के ऊपर और वहाँ पर देखते हैं इन तमाम चीज़ों के बारे में मैंने जो जो कहा क्या वो सही है या नहीं। तो हम गूगल क्रोम को यहाँ पर ओपन कर लेते हैं। हमने क्रोम को ओपन कर लिया और यहाँ पर हम लिख देते हैं बी एस एफ या हम एयरफोर्स लिख देते हैं। एयरफोर्स लिख करके सर्च करेंगे, यहाँ पर एयरफोर्स की ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी। और जैसे ही ये वेबसाइट खुलेगा तो आपके सामने जो है यहाँ पर एक देख सकते हैं टैब है अग्निपथ का। इसके ऊपर जैसे ही हम क्लिक करेंगे अग्निपथ के ऊपर तो आपके सामने जो है वो Agneepath Scheme जो है वो पूरा पूरी आ जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं Agneepath Scheme के बारे में पूरा पूरी दिया हुआ है और डिटेल इन्फॉर्मेशन के लिए यहाँ से आप जो है वो डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक पी डी एफ डाउनलोड होगा जिसमें सारी बातें लिखी हुई हैं, जो जो मैंने अभी आपको बताया कि कौन योग्य है, कितने दिनों की छुट्टी मिलेगी। ये एयरफोर्स से मैंने लिया हुआ है, लेकिन कमोबेश सब में इसी प्रकार से नियम लागू रहेगा। आप देख सकते हैं नीचे में जो ये उनतीस नंबर है कि डेथ के समय या अगर दिव्यांग हो जाते हैं तो आपको क्या क्या मिलने वाला है। इसके बाद आपका वेतन क्या होगा ये यहाँ पर दिया हुआ है, जो मैंने आपको अभी दिखाया भी। इसी प्रकार से अन्य जो वैकेंसी है उस जैसे हम यहाँ पर आ जाते हैं इंडियन, ये है इंडियन नेवी की ऑफिशियल वेबसाइट, साइट जो है वो मेंटेनेंस में है। यहाँ पर वो सारी चीज़ें लिखी हुई है जो मैंने आपको अभी बताया और यहाँ से आप स्लाइड कर करके हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। मैंने जो जो आपको बताया वो सारी चीज़ें इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है वो लिखी हुई है। और इसके अलावा अन्य जो बी एस एफ वगैरह के वेबसाइट पर अभी तक इसमें नहीं अपडेट किया गया है, एयरफोर्स के वेबसाइट पर अपडेट कर दिया है, पी डी एफ भी यहाँ पर दे दिया गया है। तो अगर आप चाहें तो इसमें जो है वो जा कर के देख सकते हैं, इसमें भी बहुत प्रकार की जो है वो जानकारियाँ यहाँ पर दी गई है। और वैसे भी अगर आप इन सारी जानकारियों को बाय प्रूफ लेना चाहते हैं तो हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए, आपको यहाँ पर सभी प्रकार की जानकारियाँ जो है मिल जाएगी। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।